क्या आपके भी शॉर्ट वीडियो वाइरल नहीं होते आज इस वीडियो में शॉर्ट वीडियो के बारे में थोड़ी बात करेंगे फिर उसके बाद कभी-कभी ऐसा होता है, अचानक से इतने सारे व्यूज आ जाते हैं उसमें, कि भाईया हमको लगता है वायार कितना वीडियो चल गया, फिर हम सोचते हैं एक और वीडियो हम बनाते हैं, फिर उसको अपलोड करते हैं, उसके बाद हम देखते हैं, फिर उसमे करने में बहुत दिक्काजारी YouTube को short video किस viewer को दिखाए actual में तो क्या होता है कि आप मान के चलो fact बनाते हो तो fact के वीडियो आप बनाते हैं और आपके वीडियो शॉट वीडियो दो तीन वाइरल हो तो जिन लोगों ने आपके वीडियो को देखा होगा उनहीं लोग को YouTube फिर पहुंचाएगा आपके वीडियो को क्योंकि आपके audience जो है आपको सिर्फ fact देखना पसंद करती हो फिर आपका कुछ अधर वीडियो जाएगा तो audience फट से उसको श्याप अप कर देगी तो आपको वीडियो चले गए नहीं आगि वाइरल में जाएगा नहीं यह सारी चीज़ जो होती है जिनने आपको देखना करने का तरीका मैंने बहुत अच्छी तरह से देखा है कि कैसे वाइरल होती है शौट और कैसे इसमें व्यूज आते हैं तो शौट में ज्यादा इंकम हो गए रहा तो बाद में होती है जब आपके खुब सारे सब्सक्राइबर हो जाते हैं लेकिन शौट में बहुत जल्दी मिलते हैं जब आपके वन मिलियन टू मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएंगे तब आप लॉंग वीडियो भी अप्लोड करोगे ना तो उसमें भी आपको व्यूज मिलेंगे लेकिन अगर आप चाहों कि अभी मेरे पास दो सो तीन सो हजार सब्सक्राइबर है और मैं चाहूं लॉंग वीडियो अप्लोड करना तो लॉंग में वीडियो व्यूज कमाएंगे शॉर्ट में ज्यादा व्यूज आएंगे क्योंकि यूट्यूब अचानक से किसी रियल में चलने लगा किसी शॉर्ट फीड में अगर वीडियो आ आपको न तो वो आप होते रहता है और चलते रहता है लोग देखते रहते हैं तो इस तरह से हमने भी कई एक्स्परियेंस की हैं अपने यूट्यूब चैनल में आप भी जब शॉर्ट अप्लोड करें तो इन चीजों का ध्यान दे कि केटेगरी हम अच्छी है हमाई एक केटेगरी पर चलना है वीडियो एकदम ऐसा होना चाहिए कि लोग उसे पूरा देखें ऐसा नहीं कि थोड़ा सा तो एक सेंसफुल वीडियो भी आप बना सकते हैं जिसमें लोग को देखें ही देखें उसे पूरा तो आपका वीडियो वाइरल होने के चांस बहुत जाद रहते हैं तो यह ट्र